अब ये बंदा यार फास्ट एंड फ्यूचर का बारहवां पार्ट देख के आया है। अब अगर वो पार्ट बना नहीं है तो भी इसने देखा है, क्योंकि जिस हिसाब से इस बंदे ने गाड़ी के साथ सीन किए ना। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg mobile game play video में। अब ये एक ऐसा मैच है जिसमें यार पूरे मैच भर तुम्हारा भाई भगता रहता है इधर से उधर, क्योंकि देखो तीस किल करने के लिए बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा भगना पड़ता है। खैर इस मैच में भी हर जगह जल्दबाजी में रस करेंगे और जल्दबाजी में गलत ही सीन होते हैं। और जल्दबाजी में तो यार ये वाला बंदा भी होता है, बस ये इसलिए जल्दबाजी में होता है क्योंकि ये निहत्ता पड़ा होता है बेचारा।
एडवांटेज
खैर उस भगते हुए बंदे की तो मैं पकड़ के पेटी बना देता हूं, लेकिन उसके टीममेट लोग सामने वाले घरों पे बैठे हैं। अब ए के एम थ्री एक्स से मैं कद्दू कुछ नहीं उखाड़ पाया, लेकिन उतने में ही हमारे भाई हमें एम फोर दे देते हैं। और यही सीन होते हैं जब आप पूरे दिन भर एक्शन फिल्म देखते हो, कहां से कूद रहा है वो। और यहां तुक्के तुक्कों में मैं झाड़ी में एडजस्ट करके एक और बंदा नॉक कर देता हूं। अब तो यार रस करना ही पड़ेगा, एक ही बाकी है।
क्या?
और इसी के साथ ये चार बंदों की पूरी टोली निपट जाती है। सही है यार, मतलब इन पे लूट की कमी नहीं थी सिवाय इनके पहले बंदे के, जो बेचारा निहत्ता और नंगा भग रहा था, और उसकी तो यार पेटी भी स्कॉर्पियन से बनाई, बहुत दुख हुआ होगा उसे। अब कर भी क्या सकते हैं यार, देखो अगर मैं निहत्ता और नंगा होता तो वो भी हमारी पेटी बनाते। यही सीन होता है यार PUBG में, मिट्टी दिल इंसान ही चिकन चुकन कर पाता है, वैसे सांप लोग भी चिकन कर लेते हैं। खैर जो भी हो, वो तीन बड़ी बड़ी बिल्डिंग यार सारी खाली हो जाती है। फिर मैं इधर की तरफ भगता हूं क्योंकि यहां पे बहुत दबा के पेल रहे थे ये लोग। अब एक बंदे को चौड़ में भगते हुए पकड़ लेता हूं और इसके बाकी टीममेट भगना बंद कर देते हैं।
ओ जीपीएम एक और भाग रहा है। ओके।
अब एक बंदे ने भगना बंद कर दिया था, लेकिन यार उसके नोक होते ही दूसरा उसका टीममेट भगते हुए जाता है।
और क्योंकि दूसरे भगते टीममेट को मैं पकड़ के पेल देता हूं तो ये तीसरा या फिर चौथा टीममेट वहीं पे रुक जाता है। यार सही बता रहा हूं, गणित बहुत कमजोर है मेरी। खैर जो भी हो, इसी के साथ मिलिट्री खाली हो चुका है और अब अब जाके असली भागम भाग चालू होगी, क्योंकि जहां पे भी पेलना होगा बंदों को वहां पे भाग के पकड़ के पेलना होगा, नहीं तो यार आपस में ठिल जाते हैं और आपस में बंदे ठिल गए तो यार केडी कैसे बढ़ेगी हमारी। लेकिन इससे पहले कि मैं भगते हुए बंदे पकड़ूं, हम धड़ पेड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball, कद्दू बॉल, न जाने कितने सारे गेम पड़े हैं और उन सारे के सारे गेम पे आप बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें मिनी गेम्स भी होते हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में, अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और जीते हुए पैसे विड्रॉ करना भी बिल्कुल हलवे की तरह आसान है यार। पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, न जाने क्या क्या है इसमें, आप कहीं से भी पैसे निकाल सकते हो। तो आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
चलना है।
अब मैं तो ये बात नहीं समझ पाता कि यार कितनी यूसी होती है लोगों पे, ऐसा नाम कौन रखता है यार जिंदगी में। खैर एक को नॉक कर दिया, बाकी को पकड़ने निकलता हूं।
दूसरे मार रहा।
और ये एक सस्ता डिरोप लेने के लिए यार न जाने कहां कहां से बंदे आ रखे होते हैं। ये दो बग्गी वाले अलग टीम के थे और वो अलग टीम का है।
ओ फकिंग आइडिया
अब कोई भी बंदा यार किसी भी टीम का हो, किसी भी गांव का हो, अपने को बस किल करने से मतलब है। तो बाइक वालों को पकड़ के उसकी बेटी बना दी, गाड़ी वाले ये तो बग्गी वालों को पकड़ के इनकी भी बेटी बना दी। अब टाइम आ गया है यार उस डीरॉप को देखने के लिए, क्योंकि यार लड़ाई तो यहाँ दबा के हुई थी, न जाने क्या ही होगा, काश कोई महंगी गन पड़ी हो। खैर मैं गाड़ी उठा के डीरॉप लूटने जाता हूँ, लेकिन सीन क्या होता है, ये जो बाइक वाले बंदे थे ना, इसके टीममेट लोग बाइक गया कद्दू लेने, गाड़ी लेके आ जाते हैं और यहाँ पे गाड़ी घुमाने लगते हैं।
गाड़ी। भाई बहुत लो है। चल।
अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यार मैंने कोशिश तक नहीं की गोली चलाने की। देखो अब डीरॉप में ग्रोजा और एडब्ल्यूएम के अलावा कोई भी गन होती ना, मैं बंदे पेलने जाता, लेकिन देखो यार ग्रोजा पड़ी है तो उसे तमीज से इज्जत के साथ उठाना पड़ता है।
पर इधर
Enemies ahead!
अब उस बंदे के हाथ में नेट देख के यार मेरी फटके चार हो गई। सोचो वो गाड़ी के नीचे नेट फेंक देता और हम दोनों ठिल जाते, बहुत गलत होता वो सीन।
नो।
और इस वाली टीम में यार एक से बढ़कर एक खतरनाक बंदे भरे पड़े हैं। एक बंदा यार चलती गाड़ी पे नेट करने की कोशिश कर रहा है, ये दूसरे बंदे ने न जाने कब फ्लैंक मार दिया, लेकिन मुंह के सामने आ चुका है। मैं वहां दूसरे बंदे को पेल रहा हूं, ये सामने आ गया। और तीसरा बंदा ना, तीसरा बंदा हद से ज्यादा, हद से ज्यादा अलग लेवल पे होगा यार। देखो क्या सीन होंगे यहाँ।
यही था वो।
और अब इस वाली टीम का यार सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा बाकी है, और वो आखिरी बंदा इतना ज्यादा खतरनाक है कि क्या ही बताऊं, आप खुद देखो।
ये बनाता हूँ। भाई ये लोग तो चढ़ गए ऊपर। भाई अच्छा ये वही था ला उन्हीं का उसी का टीममेट।
अब ये बंदा यार फास्ट एंड फ्यूचर का बारहवां पार्ट देख के आया है। अब अगर वो पार्ट बना नहीं है तो भी इसने देखा है, क्योंकि जिस हिसाब से इस बंदे ने गाड़ी के साथ सीन किए ना यार, फास्ट एंड फ्यूचर बगैर करे कोई देख नहीं पाता, मतलब बगैर देखे कोई कर नहीं पाता। क्या हो रहा है मेरे को? खैर जो भी हो, ये उसी बंदे के टीममेट्स होते हैं जो बाइक भगा रहे थे। दोनों भाई ने एक जैसे नाम रखे हैं। दोनों भाई पे यार यूसी की बिल्कुल कमी नहीं है, क्योंकि यार मेरे जैसा कंजूस आदमी एक ही नाम रखता है, क्योंकि रीनेम कार्ड खरीदने में यार यूसी ठुक जाते फालतू के। और आगे वाले सीन देखो, ये सीन देख के यार आपको बहुत बुरा लगेगा, मेरे लिए नहीं यार, मेरे टीममेट के लिए।
ओ ओम वाह ब्रो नहीं है यार। यार तुम कैसे हो यार, ऐसे मत करो ब्रो। घंटा लिया मैं। अबे साले दुकान हूँ क्या मैं? दल्ला बैठा हूँ क्या इधर? दल्ला बैठा हूँ क्या?
अब यार मेरे जैसा टीममेट किसी को ना मिले जिंदगी में। मैं इधर आता हूँ, ड्रॉप खोलता हूँ, हमारे भाई पूरे जोश के साथ चिल्लाते हैं ओ ए डब्ल्यू एम, लेकिन उसके बाद उस ए डब्ल्यू एम पे मैं हाथ पेल देता हूँ और वहां पे खत्म नहीं होते सीन नहीं। उसके बाद मैं मांगता हूं हमारे भाई से आठ एक्स, क्योंकि देखो यार ए डब्ल्यू एम में आठ एक्स लगना हजार गुना ज्यादा बढ़िया है मिनी चौदह पे आठ एक्स लगने से। और देखो यार बन, बाकी बंदों पे मैं नेड तो नहीं पेल पाता, लेकिन जहां तक मेरे को पता है अपने टीममेट पे नेड मेरे बराबर लगते हैं, और ऐसा ही करके मैं आठ एक्स भी हड़प लेता हूं और चल देते बाकी बंदे पेलने।
क्या हुआ?
चलना।
अब मेरे को गाड़ी पे बैठ के गाड़ी पेलने का बिल्कुल शौक नहीं था क्योंकि गोली कम थी यार।
तो क्या हुआ? ढाई सौ तो है। एक ही है क्या?
अब यहाँ गाड़ी का पीछा करने से पहले यार मैं रो रहा होता हूँ कि यार ग्रोजा में सिर्फ 250 गोली पड़ी है और देखो मानो या ना मानो ग्रोजा की गोली कब खाली हो जाती है कद्दू पता नहीं चलता। हमारे भाई यार चिल्लाते हैं अरे यार 250 गोली पड़ी है थोड़ी शर्म कर लो और चुपचाप से पेलो इन्हें। खैर ये दो ही बंदे होते हैं, दोनों नौक के नौक होते हैं। वैसे एक की तो गाड़ी के अंदर ही पेटी बन गई, लेकिन दूसरा बंदा नौक हुआ हुआ होता है। अब इनके बाकी बंदे किधर बैठे हैं ये इनको ही पता होगा यार। मैं चल देता हूं एक और बार फिर से गाड़ी का पीछा करने। और हाँ मैं फिर से बोल रहा होता हूं कि यार गोली की कमी है, लेकिन अब पीछा चालू कर दिया है तो पकड़ के खत्म होगा।
What is that?
अब यहां पे लगभग लगभग 200 गोली चला के मैं तीन बंदे पेल पाता हूं और गाड़ी तक नहीं फूटी। बहुत सस्ता स्प्रे दिया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार। देखो आखिर में किल मिल गई तो दिक्कत किधर आ रही है। खैर यहाँ पे मैं लूटने लगता हूं, लेकिन सीन क्या होता है जब हम इन लोगों को पेलने की कोशिश कर रहे थे यार तब कोई पीछे से भी गोली चला रहा था। और यार गाड़ी देखो गोली से तो कद्दू कुछ नहीं हुआ, लेकिन पलटा खा जाती है गाड़ी और धुआं निकलने लगता है। अब हमारे भाई इधर गोली तो दबा के चलाते हैं पूरी जान के साथ, लेकिन एक बंदा नोक तक नहीं होता। मेरे ख्याल से किसी को डैमेज तक नहीं दिया। और मानो या ना मानो यार इस चीज में मेरी ही गलती है, क्योंकि यार आठ एक्स तो मैं लेके बैठ गया हूं बेशर्मों की तरह और कुछ भी नहीं उखाड़ रहा हूं। लेकिन दिक्कत नहीं यार, देखो पहाड़ी के ऊपर की तरफ आ जाते हैं और जो घर पे बैठे पड़े हैं बस इंतजार कर रहा हूं कोई पीक करते गलती से और मैं कुछ उखाड़ लूं कहीं से।
देख रहा।
और आखिरकार जाके मेरा ये हथियाया हुआ स्कोप किसी काम आता है। बंदा मैं गलती से नॉक कर देता हूं और धड़ पेड़ गाड़ी पेल देता हूं। अब पीक एक ही बंदा करता है, लेकिन बैठे अंदर तीन तीन बंदे हैं।
भाई ये तो तीन चार है।
और देखो यार मेरे लिए इस वाले घर पे रस रुस करना बहुत दिक्कतदायक है, क्योंकि ये घर इतना बड़ा है कि क्या ही बताऊं। ये कमरे कितने होंगे इस घर में मेरी गिनती के पार है। तो मैं क्या करता हूँ, बगल वाले घर पे आता हूँ और फिर से कोशिश करता हूँ कि यार गलती से किसी को दोबारा नॉक कर दूं। अब वो बंदा मेरे ख्याल से पीक करने वाला होता है, मैं देता हूं अंधा प्री फायर। भाई जैसे ही हाथ की कोहनी दिखाते हैं यार बंदा ठिल जाता है। ऊपर से जलती बोतल में आग भी मैं वहीं डाल देता हूं, तो भाई की सीधा सीधा पेटी बन जाती है। अब बस गिने चुने दो तीन बंदे बाकी हैं, दो ही बंदे बाकी हैं, तो उन्हें भी पकड़ते हैं अब।
एंड में एंड में।
और यहाँ पे आकर यार मैं किसी भी कीमत पे नोक होना नहीं चाहता था। देखो अगर यहाँ पे नोक होता, जोन ऐसे भी आने वाला है और जोन काफी छोटा हो चुका है, और छोटा जोन यानी कि पेटी बहुत ही जल्द बनती है। तो मैं फिर से धैड़ पैड़ लूटता हूँ और इन घरों पे आके थोड़ी देर के लिए बैठ जाता हूँ। लेकिन उतने में ही यार याद आता है तीस किल करने जिंदगी में, और हमारे भाई भी ये बोलते हैं।
चले तुझे तीस नहीं किल नहीं करना क्या? साथ के साथ मारना।
अब देखो यार मेरी गणित तो है कतई सस्ती, तो मैं तो मजे में बैठा पड़ा होता हूँ। उतने में ही हमारे भाई बोलते कि देखो यार सात ही बंदे बाकी हैं और अगर सातों के सात की पेटी नहीं बनाई तो कद्दू भी नहीं होने वाले तीस किल। तो मैं उठाता हूँ गाड़ी और इधर पे आ जाता हूँ। अब इस छोटे घर पे रुका हूँ, पीछे देख रहा हूँ कोई सांप ना बनाऊं, और आगे वाले बड़े घर पे दो दो बंदे बैठे पड़े होते हैं।
अबे अगर नेड है तो उस कमरे में डाल दे लेफ़्ट वाले नीचे।
अब यार मेरे को अपने नेट से कोई भी उम्मीद नहीं होती कभी भी, लेकिन हमारे भाई बोलते यार उस कमरे में बैठा है, डाल दो ना जाने कुछ हो जाए सीन।
और बोला था मैंने। दो ही थे।
अब यार अपने सस्ते नेडों की भी क्या ही बात करूं। अगर देखो मेरा टीममेट नहीं बोलता ना कि यार वहां पे बंदा है डाल के देख, और मैं अपने आप से इस उम्मीद में डालता कि कोई ठिल जाएगा, तो यार उस बंदे के मुंह पे नेट फटता, लेकिन वो फिर भी बच जाता। अच्छा वो मेरे टीममेट पे नेट नहीं था यार, नहीं तो वही पेल देता और कद्दू कुछ नहीं उखाड़ पाता मैं फिर से। अब उन सात में से दो बंदों की तो मैं पेटी बना चुका हूं और अब जितने भी बचे हैं उन सारों को पेलना है, नहीं तो तीस किल के नाम पे कद्दू कुछ नहीं होने वाला। और दो दो बंदे ऊपर की तरफ बैठे हैं अभी।
Enemies ahead!
अब यहाँ पे ए डब्ल्यू एम से तो यार मैं कुछ भी नहीं उखाड़ पाया, तो मैंने सोचा क्यों ना ग्रोजा और छह एक्स चलाया जाए। और ये चीज भी बस एक ही बार काम करी। दूसरा बंदा बहुत चालाक था, ठीक पेड़ के पीछे से भगते हुए आता है। खैर जिसको मैंने ग्रोजा छह एक्स से नॉक किया था वो तो रिवाइव हो ही जाएगा, साथ ही साथ मेरी किल की चोरी करने के लिए पीछे से बंदे कार 98 पटकाने लगते हैं। देखना पड़ेगा यार, मतलब वो किल चोरी कर गया ना, हो गया यार, 30 किल का सपना यहीं पे टूट के बिखर जाएगा। और यार दुख होता है ऐसा होते हुए।
ओके।
तो हमारे कार 98 वाले भाई आ चुके हैं पीछे पे। अब देखो साफ सीधी सी बात है, वो बंदा 100% मेरे नोक वाले बंदे पे गोली चला रहा है, तो मैं उसे पकड़ने के लिए पीछे की तरफ आता हूँ और पीछे आके पता चलता है यार एक नहीं कम से कम 3 या फिर 4 बंदे यहीं बैठे पड़े हैं। पकड़ना पड़ेगा यार, इन्हें भी एक एक करके पकड़ना पड़ेगा।
नहीं है और ये कौन था? कार 98 वाला?
अब मैं कार 98 वाले बंदे को तो टाइम पे पकड़ लेता हूँ, लेकिन सीन क्या होता है यार, जो पीछे बंदा पेड़ के पीछे था वो भगने की कोशिश करता है, तो भाई को रास्ते में भगते हुए पकड़ना होगा।
नाइस, तीन बचे।
अब ये कार 98 वाले दोनों के दोनों बंदे यार तेजी से भगते हुए आ रहे होते हैं।
नो बट नॉट बॉट। अरे यार
अब एक को तो मैं भगते भगते पकड़ लेता हूं, लेकिन दूसरा वाला वहीं कहीं आके बैठ चुका है बिल्कुल। अब वो कार 98 नहीं एम फोर पटकाएगा और मेरे पे भी ग्रोजा पड़ी है। और ये ग्रोजा जैसी गन चलाने में यार अलग ही टाइप का मजा है। उस बंदे को मैं सिर्फ और सिर्फ एक गोली मारता हूं, सीधा सर पे लगती है और भाई की सीधा पेटी बन जाती है। और मेरे ख्याल से ये वही बंदा है जिसको पहले मैंने ए डब्ल्यू एम बजाई थी सर पे। खैर उसको एक गोली में निपटा दिया। अब एक आखिरी बंदा बाकी है और इस बंदे के साथ पूरा का पूरा उल्टा सीन होता है। इसको पूरी 40 गोली चला के पेल पाता हूं मैं। देखो यार,
इधर ही है ना।
तो नाइस।
तो इसी मैच में एक बंदे को सिर्फ एक शॉट पे पेला, लेकिन वहीं पे जो आखिरी बंदा बाकी था उस पे 40 की 40 गोली चलाई, वो भी बड़ी मुश्किल से जाके ठिला। मतलब यार सांप होते ही खतरनाक है, मेरे को वो दिख भी नहीं रहा था ठीक से यार, अंधा फायरिंग की और जैसे तैसे जाके 40 गोली में से 4 गोली लग जाती है और भाई की पेटी बन जाती है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस वीडियो पे मेरे ये सस्ते स्प्रे वगैरह के लिए और उस बंदे के लिए जो फास्ट एंड फ्यूचर का 12वां पार्ट देख के आया था, यार लाइक पे मत भूलना, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, क्योंकि तुम्हारा भाई ऐसे सस्ते कमेंट्री और ये डेढ़ IQ gameplay करता रहता है और गलत सीन तो यार डेली होते हैं अपने साथ। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।